उसे सवाल मुक्ट प्रेस चाहिए हम अभी सत्ह में हैं उसे विपक्ष मुक्ट संसत चाहिए हम बैं इसी कड़ी में आरजेडी के मेंबर और पार्लिमेंट पराम अदर्निय मनोज जा साथ से अन्रोद कर रहा हूं कि वो आए और हम लोगों को समोधित करें अदर्निय मनोज शुक्रिया लवली जी तमाम हमारे सीनियर साथी जो यहां बैठे हुए है बस एक बात कहूंगा चुकि नाम किसी का नहीं ले रहा हूं ये सिर्फ व्यक्ति नहीं है कई वर्ष इस गंतंत्र के आपके समक्ष इस गंतंत्र के अच्छे च्छन के ये गवाह है और इस गंतंत में जो विसंगतियां आई हैं उसके भी गवाह हैं तो ये मैं आरंभिक टिपनी मैं शुक्रिया आदा करना चाहता हूं इने नैशनल कॉंग्रेस का कि बहुत शॉर्ट नोटीस पे उनकी दिल्ली कमिटी ने दिल्ली यूरिट ने ये मीटिंग बुलाई मैं शुक्रिया चाहता हूं आप सबों का और मीडिया के साथियों का साथियों लोगतंत्र नहीं बचेगा तो आपका माइक आपका चैनल आपका समवाद भी नहीं बचेगा इसलिए इस खत्रे को आप भी समझे जो व्यक्ति और जो निजाम अभी सत्ता में है उसे विपक्ष मुक्त संसत चाहिए, प्रतिरोध मुक्त सडक चाहिए, खिलारी मुक्त खेल चाहिए और उसे सवाल मुक्त प्रेस चाहिए, सवाल मुक्त मीडिया चाहिए तो ये लड़ाई सिर्फ हम दिलम्बित सांसदों की नहीं है हमारे पुरधान मंतरी जी विदेश जाते हैं अक्सर जाते हैं तो वहाँ सीना ठोक के कहते हैं कि मैं लोकतंत्र की जननी वाले देश से आया हूं डेर सौसान सदों का निलंबन जब बाहर जाओगे मोदी जी किस मुँसे कहोगे कि लोकतंत्र की जननी के देश से आया हूँ अपने तो मा को बीमार कर दिया है मा बेचारी रुगनावस्था में है मा इंटेंसिव केर यूनिट में है तो ये लड़ाई महज सांसदों के अधिकार की नहीं है वो इमारजी से सांसद कहते हैं आज सा लोग बैठते हैं वो देश का प्रतिद्धित करते हैं कश्मीर से कन्या कुमारी मदुराई से मद्धे प्रदेश अगर उसकी सुरक्षा में चूक है तो ये रास्ट्रे सुरक्षा का मसला है मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि कश्मीर का मसला हो हमने तब भी कहा था मैं शर्दान चली देता हूँ राजवरी में शहीद लोगों की लेकिन तब भी कहा था कि आप कश्मीर की नॉर्मालिसी दिल्ली के दर्बार से बोलते हैं कश्मीर नॉर्मल फिल नहीं कर रहा है आप पुरे देश को कश्मीर में तब्दील करना चाहते हैं तमाम चीजों पर पाबंदिया लगाना चाहती है सरके जाग उठेंगी सरकों पर निलंबन का आपके पास कोई रास्ता नहीं है कोई प्रिजाइडिंग आफिसर नहीं है जो मुझे कह दे कि सरक पर तूफान ना मचाओ मैं लालू जी की और से तेजस्वी जी की और से एक जूटता का अहवान करता हूँ जैहिन